Hello friends, Bihar SSC ने एक ऑफिशियल नोटिस डाली है। इससे एग्जाम डेट के ऊपर जो लोगों के बीच में एक बात फैलाई जा रही थी कि मार्च में एग्जाम लिए जाएंगे, इस बात को भी इस नोटिस के द्वारा क्लियर हो जाते हैं कि मार्च में एग्जाम नहीं होंगे। ये नोटिस आप बिहार एसएससी के ऑफिशियल Website के ऊपर जाकर देख सकते हैं। ये नोटिस आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, नोटिफिकेशन सेक्शन में आते हैं तो ये इंपॉर्टेंट नोटिस है रिगार्डिंग जो डॉक्यूमेंट अपलोड करने के डेट थे, इस डेट को आगे बढ़ा दिए गए। जो सेकंड इंटर लेवल में जब यहाँ पर 18 फरवरी तक डेट दिए गए थे कि आप 18 फरवरी तक अपने डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हो। अब यहाँ पर बिहार एसएससी ऐसा क्यों कर रहा है मुझे नहीं पता। मुझे जहाँ तक करना चाहिए, सभी आयोग, सभी जितनी भी गवर्नमेंट एजेंसियां जो अब नियुक्ति करवाती है, जो भर्तियां लेती है, उनका मेन मोटो होता है, जो मेन काम स्टार्ट होता है मेंस एग्जाम से स्टार्ट होता है या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय स्टार्ट होता है। फिर भी यहाँ पर क्या वजह है ये बिहार एसएससी के जाने पर, फिर भी यहाँ पर डेट बढ़ा दिए गए। 16 फरवरी आज के डेट में नोटिस देख सकते हैं। यहाँ पर सेकंड इंटर, इंटर स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा हेतु ऑनलाइन आवेदन समर्पित करने वाले अभ्यर्थी को ऑनलाइन आवेदन की त्रुटियों में सुधार, आरक्षण, शैक्षणिक, तकनीक और जो भी कुछ पोस्ट के लिए जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन एक्स्ट्रा चाहिए थे उनको लेकर सभी प्रमाण पत्र, मूल प्रति, स्कैन कॉपी पीडीएफ के रूप में आयोग के Website के ऊपर अपलोड करने हेतु दिनांक जो 18 जनवरी से स्टार्ट हुए थे और 18 फरवरी तक निर्धारित किए गए थे। अब यहाँ पर अभ्यर्थियों द्वारा गलत प्रमाण पत्र अपलोड हो जाने के परिप्रेक्ष्य में आयोग के कार्यालय में बहुत सारे कैंडिडेट के यहाँ पर पहले तो सर Website के ऊपर दिक्कत आ रहे थे, ठीक है, जैसे लास्ट होते जा रहे थे Website सही से क्रैश कर रहे थे, ये इशू थे, सर्वर सही से ओपन नहीं हो रहे थे और बहुत सारे लोगों के गलत प्रमाण पत्र अपलोड करने तो पुनः एक अवसर प्रदान किए गए। तो यहाँ पर एक बार फिर से जो आपने अपलोड कर रखा है, ठीक है, वहाँ पर एक सुधार कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर अब इस लाइन को आप देखेंगे तो कुछ मूल प्रतियां में Website के अपलोड करने हेतु जो निर्धारित डेट किए गए थे, तो आप फिर से यदि गलत हो गए हो तो फिर से आप यहाँ पर सुधार कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस नोटिस में देखेंगे तो प्रमाण पत्र अपलोड करने की जो करने हेतु पुनः एक बार अवसर अनुरोध किया गया था। तो साथ ही अभ्यर्थियों को पासवर्ड भूलने पर फॉरवर्ड पा-, पासवर्ड का ऑप्शन दिए गए, न्यू ओटीपी आएंगे जिससे आप नए पासवर्ड सेटअप कर सकते हो। ईमेल आईडी पर भेजे जाने के प्रावधान है। ईमेल के अतिरिक्त रजिस्टर जो आपने फ़ोन नंबर है वहां पर भी आप फॉरवर्ड पासवर्ड करके आप अपने नए पासवर्ड के लिए अनुरोध भेज सकते हैं या नए पासवर्ड के सेटअप करने के लिए आपके यहाँ पर ऑप्शन आ जाएंगे। फिर पहले नंबर पॉइंट के ऊपर अनुरोध ऐसे ही है जो दो दो हज़ार तेईस इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा से संबंधित अभ्यर्थियों को पासवर्ड अभ्यर्थी यहाँ पर अतिरिक्त मोबाइल नंबर से उपलब्ध करा दिया जाएगा। फॉरवर्ड पासवर्ड यदि आप करते हैं तो ये न्यू पासवर्ड ओटीपी पर प्राप्त कर सकते हैं और प्रमाण पत्र अपलोड करने के लिए अंतिम अवसर दिया जाता है। तो ये आखिरी अवसर है। यहाँ पर जो डेट, जो भी त्रुटियां, जो भी एरर आपने फॉर्म अप्लाई करते समय या अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करते समय जो भी गलती आपने किया है।
यहाँ पर मेन मेंशन तो किया गया प्रमाण पत्र को अपलोड करते कि अंतिम तिथि जो आठ फर अठारह फरवरी थे और इसे बढ़ाकर 18 मार्च 2024 कर दिए गए। और यहाँ पर निर्धारित तिथि के में सभी प्रमाण पत्र जो स्कैन कॉपी है, पीडीएफ है, ये आयोग के Website के ऊपर अपलोड करने। अभ्यर्थियों को ऑनलाइन आवेदन त्रुटियाँ, एरर से सुधार, आरक्षण, शैक्षणिक तकनीक जो भी है एजुकेशन क्वालिफिकेशन से रिलेटेड, इन सभी को Website के ऊपर अपलोड करके मूल विज्ञापन के हिस्सा समझा जाए। तदनुसार इस मूल विज्ञापन के अंकित कर्णिका के रूप में जोड़ा जाता है। अब तो यहाँ पर बेसिक जानकारी बिहार एसएससी ने दे रखा है। अब यानी जो लोग भी बात कर रहे थे कि मार्च में एग्जाम लेंगे तो ली जाएगी मार्च में एग्जाम, तो यहाँ पर हम लोगों ने कई बार बात किया कि एग्जाम जो संभावित रहेंगे मई के लास्ट में या जून के शुरुआती समय में ही संभावित रहेंगे। तो जून के स्टार्टिंग या जून के लास्ट भी हो सकता है या जुलाई में भी हो सकता है, क्योंकि आयोग के प्रिपरेशन के ऊपर है। अब ये चीज़ कंफर्मेशन, एग्जाम डेट की कंफर्मेशन आपको अप्रैल के महीने में ही मिलेंगे, जब आयोग स्टार्ट करेगा एग्जाम सेंटर के अलॉटमेंट के लिए लेटर जारी करना। जब एग्जाम सेंटर के अलॉटमेंट के लिए लेटर जारी किए जाएंगे उस समय हमें पता चलेंगे Bihar SSC inter level second inter level के एग्जाम कब तक ली जाएगी। अभी के लिए मैं सजेस्ट यही करूंगा कि जून के मानकर आप प्रिपरेशन करते रहो, जैसे एग्जाम डेट कंफर्म होते हैं अप्रैल में आते आते ज़्यादा से ज़्यादा अप्रैल और उससे ज़्यादा डिले होता है तो अब मई के फर्स्ट या सेकंड वीक तक आपका एग्जाम डेट कंफर्म हो जाएंगे कि Bihar SSC second inter level के एग्जाम जून में होंगे, जुलाई में होंगे, अगस्त में होंगे या सितंबर में, जो भी हो कंफर्मेशन आगे चलकर उन महीनों में कंफर्मेशन आपको मिल जाएंगे कि एग्जाम आपके कब तक लिए जा रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें, अब ये मैं सजेस्ट यही करूंगा कि अब भी जो चल रहा है इंटरनेट के ऊपर कि मार्च में होगा आपका एग्जाम, अप्रैल में एग्जाम होगा, उनके ऊपर आप ध्यान मत दो, क्योंकि जो भी एग्जाम संभावित है, मार्च में बीपीएससी ने एग्जाम ले लिया, वहां पर लिए जा सकते थे, बिहार एसएससी चाहता तो किए जा सकते थे, पर अब यहाँ पर सभी लोग फॉर्म जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड किए जाएंगे, इन डॉक्यूमेंट का स्क्रूटनी की जाएगी, तब जाकर यहाँ पर सभी कैंडिडेट के एक लिस्ट आएंगे जहां पर वैसे कैंडिडेट जिनके फॉर्म रिजेक्ट किए जाएंगे, जो लोग डॉक्यूमेंट अपना अपलोड नहीं कर रखा होगा, जो वे लोग जिनका डॉक्यूमेंट प्रॉपर वे में अपलोड हो गए उनका फॉर्म रिजेक्ट नहीं किया जाएगा। और यहाँ पर बेस यही बनेंगे फॉर्म रिजेक्ट करने के लिए जिन्होंने डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं कर रखा होगा। तो 25 लाख में से मान लेते हैं 1 लाख भी फॉर्म, 1 से 2 लाख भी लोग नहीं अपलोड करते, तो यहाँ पर 2 लाख तो कम ही जाएंगे, 23 लाख हो जाएंगे। तो यहाँ पर ये कुछ नंबर कम बेसी हो जाएंगे फाइनल रजिस्ट्रेशन में, क्योंकि यहाँ पर 2 लाख भी लोग नहीं अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करते तो बहुत बड़ा नंबर होता है। तो अभी के लिए इंतजार करना पड़ेगा एग्जाम डेट को लेकर भी। अब भी यहाँ पर डेट आपके लिए बढ़ा दिए गए, आप 18 मार्च तक अपने डॉक्यूमेंट सुधार सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं, नए तरीके से फिर से डाउनलोड कर डाल सकते हैं। और यहाँ पर आपके पासवर्ड भुला चुके हैं तो यहाँ पर आपके register phone number, registration ID जो भी हो, ईमेल आईडी, वहाँ पर आपको फ़ोन नंबर और रजिस्ट्रेशन जो ईमेल आईडी हो वहाँ पर आपके पास पासवर्ड और न्यू ओटीपी भेजे जाएंगे, तो वहाँ से आप नए सेटअप कर सकते हो। तो ये था बिहार एसएससी के लेकर ऑफिशियल नोटिस, जहाँ से हमें एग्जाम डेट के एक आइडिया तो मिल जाता है कि मार्च में आपके एग्जाम नहीं होने जा रहे हैं। तो ये थे आज की इस वीडियो में इतना ही, और इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।